तो भाई यहाँ पर हमारी बोट कैसी हेलिकोप्टर के ऊपर हवा में उड़ रही आप लोग देख पा रहे होंगे और यहाँ पर मैं एक सा तीन दिन डोग को कैसे चला पा रहा हूं और यहाँ पर हमारा डोग हवा में कैसे उड़ पा रहा है आप लोग देख पा रहे होंगे तो हे गाज वेल्कम बैक और नदर वीडियो तो भाई आज की वीडियो में आपने फिर से करने वाले अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D के टोप 7 मित को ट्राइ जो की रोंग होने वाले है या राइड तो चली वीडियो में देखते हैं तो यह रामारा पहला मित यह भाई कह रहा है न्यू पल्सर को मिक्स कलर करो और फिर देखने तगड़ा मैजिक होगा तो भाई यहाँ पर हम 5000 से कर लेते अपनी न्यू वाली पल्सर को स्पोन और देखते क्या तगड़ा मैजिक होने वाला है और यहाँपर मैंने कर लिए blossom और देखतें यहाँपर mixed color करके और क्या होता है हमारे साथ तो भाई यहाँपर मैंने mixed color तो कर दिये बट यहाँपर कोई भी कुछ भी effect देखने के लिए नहीं मिल रहा है यहाँपर शिर्फ बाई का कलर चेंज हो जाता है और भाई यहाँ पर कोई भी मैजिक देखने के लिए नहीं मिले तो आपका मित होता है यहाँ पर रोन गल्ट है भाई आपका मित तो भाई यह रहा हमारा दूसरा मित यह भाई कह रहा है RJS टूल में एम टाइब करने के बाद डाइनसौर को स्पोन नहीं करना है फिर अपने शिटी का कोई भी NPC गंचे नहीं मरता है तो भाई यहाँ यहाँ पर हम एम डालते हैं अपने RJS टूल में और देखते हैं क्या होता है फिर यहाँ पर मैंने एम डाल दे है और यहाँ पर हमारा टारगेट मोड ओन हो चुका है और अब यहाँ पर एंपेज़ी को ढूंडते हैं और उन पर फायर करते हैं तो भाई हमें दिख चुका है सामने एक बली का बकरा और इस पर जाते हैं उनसे ईके उंसे गोलियों की बरसाद कर देते देखते मरता है यानएתחWe मेरा मित भी कनफरम हो जाएगा हुआ ऐ यह नहीं मरा तो बाई आपका मित होता है यहां पर कनफरम यह दीट को मंगा लिया है और अब इसके उपर बोट को भी मंगा लेता हूं मैं यहां पर 3001 से बोट को मंगा लिया है मैंने यहां पर और यहां पर मंगाने के बाद भाई यहां पर मैं अपनी मून ग्रैविटी को भी एनेबल कर लिया है और अब यहां पर एंटर करता हूं मैं को उपटर आपर हाव में लेकर कि आ चुका है तो भाई यहां पर यह कितनी समूद तरीके से अपनी बोट को आव में उड़ा सकते तो यहां आप का मित होता हैं या पर कनफरम तो यह हमारा अगला मित यह पाई कह रहा है एक के उपर एक डोग को स्पोन करो फिर देखो आपका करेक्टर डर जाएगा अबे भाई यह कैसे हो सकता है हमारा करेक्टर डर जाएगा तो यहाँ पर मैं जल्दी तीन डोग को स्पोन कर लेता हूँ एक के उपर एक और यहाँ पर मैंने तीन डोग को स्पोन कर लिया है तो भाई यहाँ पर तीन डोग को स्पोन तो कर लिया है बट यहाँ पर हमारा करेक्टर तो डरी नहीं रहा है शाला देख रहा है इनको गूर्द कर देख रहा है भाई तीनों को एक साथ देख पा रहा है यहां पर मैं बैठता हूं भाई तीनों को ड्राइव कर सकते हैं यहां पर तो भाई यहां पर तीनों को ड्राइव कर पाएंगे या नहीं यह देखते हैं तो भाई यहां पर हम तीनों को ड्राइव कर बोट देखने के लिए नहीं मिलती है और इसी के साथ आप कमी作र होता है याप वर गलत तो भाई यह रामार आगला मित यह बाई कहरा है गोरे गोष्ट राइडर वाई को पानी के अंदर ले जाओ और फिर देखना तकड़ा मैजिक होगा तो वाई आपर मैं अपनी घॉष राइडर भाई को मंगा लेता हूँ 555 सेवीं अपनी घॉष्ट राइडर भाई का जाएगी तो वाई यहां पर हमारी साथ तो स्कैम हो गया भाई यहां पर तो कुछ भी नहीं हुआ यार भाई आपका मित होता है यहां पर गलत तो भाई यहां पर कुछ भी तगड़ा मैजिक देखने के लिए नहीं मिला मी तो भाई यह रहा है मून ग्रैविटी लगा कि डोग पे राइड करके किसी भी बाइ यहां पर मून ग्रैविटी को भी लगा लूँगा और आप अपने के तरफ देखते हूं एक लाल रंग की ःताया है बाई यहांपर चटनी बना दी जाएगी गाड़ी की भी और यहांपर मेरी भी चटनी बन सकते क्या देखते क्या होने वाला है तो भाई यहां पर आप लोग देख पा रहे होगे कितनी रफतार से बच गया यार यहां पर यहां पर यहां पर हमारी ड्राइवरी खराब है यार यहां पर फुल रफतार से फिर अब की बार भाई यहां पर यहां पर यहां पर यह मैंने ठोक दी है और यहां पर आप सबस्क्राइब आप कमीद होता है यहां पर यहां पर आपका मीद होता है यापर और यहां पर काफिरात वेशाब से बहुत जुए है बाई हमारे घर के तो बाई वीडियो को करते हैं और मिलते अगली वीडियो में जब तक के लिए टेटा बाई गुडबाई